श्री गनेशा या नमाहा, नमशकार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे दैनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उस हिसाब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है चलिए देखते हैं ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में नौवे भाव में रहेंगे दोस्तो ये दिन आपके लिए भागे शाली रहेगा इस समय में कर्म कम और लाब ज्यादा के योग बन रहे है इस समय में आपको भागे का अच्छा साथ मिल रहा है इस समय में आपका हर काम भागे के भरोसे पूरा भी हो सकता है इस दिन आप लखी रहोगे अपने लख को आजमाने का ये आपके लिए सही समय रहेगा इस दिन यात्राओं के प्रबल योग बन रहे है, यात्राए होने की पूरी संभावना है चोटी मोटी कोई ना कोई यात्रा इस समय में हो सकती है इस दिन आपके business या profession के लिए की गई यात्राएं लाबदाएक सिद्ध होगी अगर आप कही घूमने के लिए जानना चाहते हैं, तो भी समय आपके लिए यादगार सिद्धोगा, इस दिन धार्मी की आत्राय भी हो सकती है, इस समय में विदेश सेटलमेंट के भी योग बने हुए हैं, अगर आप विदेश में सेटल होना चाहते हैं, तो इस दिन पूरा करने के लिए ये सही समय है इस समय में आपके परिवार की ओर से भी आपको पूरा सपोर्ट प्राप्थ होगा इस समय में आपको परिवार का सुख मिलेगा संतान सुख मिलेगा और दामपत्य सुख भी इस दिन आपको जरूर प्राप्थ होगा अगर भाईयों के competitive exams देने वालों के लिए भी ये समय उत्तम है इस दिन आपकी सारी चाय पूरी हो सकती है आपके मनमताबिक दिन व्यतित करने का मोका आपको इस समय में मिल रहा है उसका लाब जरूर उठाए और जीवन के हर पल का पूरा आनन ले ये समय स्वास्ते के लिए भी काफी अच्छ रहेगा इस दिन आप फिट रहोगे पूरी तरीके से स्वस्त्र होगे मन में प्रसंदता रहेगी और एनरजी से भरपूर दिन रहेगा किसी पूरानी स्वास्ते परिशानी से परिशान है तो उसका इलाज भी इस समय में मिल सकता है दोस्तों चंद्रमा मन का का रख है और की मजबू स्थिती आपके मन को प्रसन रखेगी इस समय में आप पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुआत करोगे व्यर्थ के लड़ाई जगडों से इस दिन आपका बचा होगा हर प्रकार से दिन आपके लिए काम्याबी से भरा रहेगा इस दिन पीले रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इस दिन शुब अंक रहेगा तीन अंक दोस्तों इस दिन सुबह टहलने जरूर जाए अपनी फिटनेस पर हमेशा ध्यान रखे हमारी सोच पर हमें नियंतरन रखना काफी जरूरी होता है जो हम आज सोचते है वही हमारा कल भविश्य बनता है इसलिए सिर्फ अच्छा सोचे पॉजेटिव सोचे इस सुंदर जीवन को हमें इश्वर ने प्रदान किया है इसलिए सुबह उठते ही मन ही मन में अपने माता पिता और भगवान को धन्यवाद जरूर कहे दोस्तों इस राशी फल चंद पार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा